हेलो दोस्तों, मैं जी स्वागत करता हूं आपके अपनी चैनल Jeet For You पर। यहाँ पर आज देखेंगे अपन स्टेट एजुकेशन अचीवमेंट सर्वे SEAS कक्षा नौवीं के विद्यार्थी हेतु अभ्यास प्रश्न लेकर आया हूँ। विषय है क्या? सामाजिक विज्ञान, ठीक है ना। तो इसमें अपन देखने वाले हैं सामाजिक विज्ञान का सॉल्यूशन। तो आप इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना है ताकि उनको भी हेल्प हो सके। तो देखिए यहाँ से अपन स्टार्ट करेंगे। पहला क्वेश्चन क्या है अपना, निम्नलिखित में से कौन सा पश्चिम एशिया देशों के समूह हैं जो पेट्रोलियम के उत्पादक देशों में से हैं? तो ये तो देखो सभी के मुंह जुबानी होगा, ईरान, इराक और सऊदी अरब, ये सभी अपन को वहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है ना। और अगर आप इसकी पीडीएफ फाइल चाहते हो तो आपको क्या करना है, मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना। Telegram चैनल का नाम है Jeet For You, ठीक है ना, Jeet For You. वहाँ पर इसकी पीडीएफ फाइल मिल जाएगी, तो वहाँ पर आप देख सकते हो और मेरे यूट्यूब वीडियो से आप सही सॉल्यूशन लगा सकते हैं। आगे चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है, दिए दिए गए विश्व मानचित्र में छायांकित क्षेत्र में जलवायु बाधाओं में भूभाग की प्रतिक्रिया स्वरूप कृषि का कौन सा दर्शाया गया है? <clears throat> तो अपन को इस क्षेत्र में बताना है कृषि का कौन सा क्षेत्र दर्शाया गया है, गहन निर्वहन कृषि, ठीक है ना, कौन सा गहन निर्गह कृषि। ओके आगे चलिए, निम्न में से कौन सा एक किसी स्थान की अक्षांशीय व देशांशीय स्थिति को सही दर्शाता है? 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश व 15 डिग्री पश्चिमी देशांश, ठीक है ना। आगे चलिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, यदि आप भारत में डी बोई मुंबई तथा हाई व तथा अंकेश्वर क्षेत्रों की यात्रा करते हैं तो बताइए कि इन क्षेत्रों में कौन सा ऊर्जा खनिज के भंडार अधिक मात्रा में मिलते हैं? कौन से मिलते हैं? पेट्रोलियम के भंडार मिलते हैं, ठीक है ना। ओके आगे चलिए, एक विद्यार्थी को ग्लोब का या मानचित्र पर कितने डिग्री का अंतराल देने पर उत्तरी गोलार्ध में छह बराबर दूरी अक्षांश और वृत्त को बना सकेगा? कितने पे बना सकेगा? पंद्रह डिग्री का अंतराल देने पर, ठीक है ना। ऐसे ही अपन आगे बढ़ते चलेंगे। सन 2019 में आम चुनाव में लगभग एक से डेढ़ लाख पेड़ों को बचाया जा सका, इसलिए संभव। क्यों संभव हुआ ये? तो इसलिए संभव हुआ क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मतदान मशीन का उपयोग किया गया, जिसे अपन ईवीएम बोलते हैं, ठीक है ना। क्या बोलते हैं? ईवीएम बोलते हैं। ओके, क्योंकि पर्ची का इस्तेमाल नहीं हुआ तो कागज पेड़ नहीं काटे गए। हमेशा मानव संसाधन को शिक्षा की तकनीक कुशलता देनी चाहिए। कैसी देनी चाहिए? वह हमारे देश के विकास में सहायक हो सकते हैं, ठीक है ना। आगे चले, अगला क्वेश्चन क्या है अपना, फ्रांसीसी क्रांति के दौरान रोबेस्पियन की सरकार से संबंधित कानून जारी किए। किसने जारी किए? किसने जारी किए? मजदूर और कीमतों सीमा संबंधी, ठीक है ना। तो ये एक अच्छा कानून था जो बहुत कम अपनाया जाता है। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के पीछे अनेक कारक उत्तरदायी थे, जिनमें से एक महत्वपूर्ण कारक तत्कालीन कारक से भी माना जाता है। निम्नलिखित में से वह तत्कालीन कारक कौन सा था? कौन सा था? चर्बी लगी कारतूस का प्रयोग, ये वाला कारक सबसे महत्वपूर्ण था, ठीक है ना। इसका विद्रोह भी हुआ था।
मेरठ से प्रारंभ हुआ अठारह की क्रांति का शीघ्र संदेश शीघ्र ही दिल्ली होते हुए कानपुर, लखनऊ फैल गया था। कानपुर के अठारह की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो ये तो अपन को मालूम होगा, नाना साहब ने किया था, जिसने झांसी की रानी देखा होगा तो उसे याद होगा, ठीक है ना। स्वामी विवेकानंद आधुनिक समय में भारतीय थे जिन्होंने विश्वव्यापी स्तर पर वेदांत दर्शन के आध्यात्मिक गौरव को पुनर्स्थापित किया। उन्होंने समाज सेवा और निस्वार्थ श्रम के जरिए मुक्त सेवा के लक्ष्य पर जोर देने के उद्देश्य की स्थापना की। किसकी स्थापना की? रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने किसकी स्थापना की थी? रामकृष्ण मिशन की। ये तो क्वेश्चन कई बार देखा हुआ है। नागरिक अपनी मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए निम्नलिखित में से किस संस्था से संपर्क कर सकते हैं? किस संस्था से? न्यायपालिका, जिसको अपन कोर्ट बोलते हैं, ठीक है ना। आगे चले, यदि आप कक्षा में हैं और भूकंप आता है तो खुद को बचाने के लिए तत्काल कार्रवाई करेंगे। क्या करेंगे? मदद के लिए कॉल करेंगे, शिक्षक के लिए प्रतीक्षा करेंगे, आप जहां हैं वहां चुपचाप रहेंगे, अपने सिर को ढकें और सुरक्षित रखें, ठीक है ना। तो देखिए, अगर भूकंप आता है तो अपने सिर को ढकेंगे हैं और सुरक्षित रखें। अपने सिर को ढकना बहुत जरूरी है, चाहे वो कुछ हो जाए, चुपचाप रह नहीं सकते अपन, शिक्षक के निर्देश का आदर्श नहीं, प्रतीक्षा नहीं कर सकते कितनी टाइम पे देगा कि नहीं देगा, और मदद के लिए कॉल भी नहीं कर सकते अगर भूकंप तुरंत आ जाता है तो। ओके, आगे चले। विधानसभा के चुनाव कराने के राज्य और विभिन्न क्षेत्रों में विभाजित किया जाए, इस क्षेत्र को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? निर्वाचन क्षेत्र कहा जाता है, ठीक है ना। आगे, भारत में स्थानीय सरकारों द्वारा स्वच्छता क्यों प्रदान की जा रही है? क्यों प्रदान की जा रही है? क्योंकि स्थानीय सरकार को स्वच्छता सेवा प्रदान करने का आदेश दिया गया है, ठीक है ना, तो ये कारण है। आगे चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य केवल सरकार द्वारा किया जाता है? रेलगाड़ी चलाना, तरल पेट्रोलियम एवं एलपीजी की आपूर्ति, पेट्रोल की आपूर्ति, शिक्षा प्रदान करना। तो देखिए, रेलगाड़ी चलाना वैसे तो इसका आंसर है, लेकिन अब प्राइवेट रेल भी चलने लगी हैं तो कह नहीं सकते, अभी तो इसका आंसर ए ही है, तो आप ए ही लगा लीजिए, ठीक है ना। ओके, आगे चले, रिक्त स्थान को उचित शब्द से भरें। 18वीं शताब्दी में कई समाज सुधारकों ने महसूस किया कि महिलाओं की स्थिति में सुधार के लिए लड़कियों के लिए महत्वपूर्ण है। क्या महत्वपूर्ण है? शिक्षा महत्वपूर्ण है, जो भी एक महत्वपूर्ण साधन है, ठीक है ना। आगे, कारतूसों को काटना अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का एक कारण था, क्योंकि देखिए आपने विद्रोह हुआ था क्योंकि उसमें हिंदुओं की भावनाओं को आहत हुआ था। क्यों हुआ आहत हुआ था? क्योंकि उसमें चर्बी लगी कारतूस का उपयोग किया गया था, ठीक है ना। तो अपन को याद रखना है, ऐसा भी पूछ सकता है वो। सोनाली अपने घर के बाहर गार्डन एरिया के पास मिट्टी देख रही थी और सोच रही थी कि मिट्टी कैसे बनती है। मृदा निर्माण में प्रमुख कारकों का चयन कीजिए। प्रमुख कारक क्या है? मूल चट्टान और जलवायु कारक, ठीक है ना। आगे चले, सुमित थोक में सब्जियां खरीदता है, उन्हें फेरी वालों और दुकानदारों को बेचता है। और किस प्रकार का व्यापारी है? देखिए, अगर सुमित थोक में सब्जियां खरीदता हो और उन्हें फेरी वालों और दुकानदारों को बेचता है तो वो भी एक थोक व्यापारी हुआ, ठीक है ना। कैसा व्यापारी हुआ? थोक व्यापारी, क्योंकि वो फुटकर तो बेच नहीं रहा है, फेरी वाले भी थोक में खरीदते हैं और ये फुटकर बेचते हैं, दुकानदार भी थोक में खरीदते हैं और ये फुटकर बेचते हैं, ठीक है ना। तो ये सीधा सा आंसर आपको समझ में आ गया होगा। अगर किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है ना। ये थोड़ा अपना क्वेश्चन हो गया है, पहली बार फिर से आ गया तो कोई दिक्कत नहीं, इसको अपन अलग कर देंगे। हाँ, शायद मिसप्रिंट हो गया थोड़ी। मिताली एक एटलस में अपने शहर इंदौर का पता लगाना चाहती है, उसके लिए उसे जगह का पता होना चाहिए। किस जगह का? अक्षांश और देशांत का पता होना चाहिए, ठीक है ना। क्या होना चाहिए? अक्षांश और देशांत का पता होना चाहिए, तभी वह बेहतर लगा सकती है। अपने आंसर तो इसका भी देख लिया है। हाँ, औद्योगिक क्रांति का भारत में किस प्रकार का नकारात्मक प्रभाव रहा? किस प्रकार का रहा? कुटीर उद्योग का पतन हुआ, ठीक है ना। औद्योगिक क्रांति के बाद कुटीर उद्योग यानी कि जो छोटे छोटे उद्योग होते थे उनका पतन होने लगा। आगे चले, उन्नीसवीं सदी में पूना ने घर में रहकर शिक्षा प्राप्त करने की महिला ताराबाई शिंदे अपनी किस पुस्तक में पुरुषों की महिलाओं के बीच मौजूद सामाजिक तर्कों की आलोचना में यह बात कही? क्या औरत को अपनी जिंदगी उतनी ही प्यारी नहीं जितनी कि तुम्हें अपनी जिंदगी, ठीक है ना। किसमें की थी? स्त्री पुरुष ला तुलना, ठीक है ना। ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में प्रारंभिक उद्देश्य था, क्या उद्देश्य था? वैवाहिक संबंध स्थापित करना, ठीक है ना। इसके बाद उन्होंने अपना उद्देश्य बदला और ये बात हो गई, क्या भी कह सकते हैं, ठीक है। आगे चलिए, अफगानिस्तान के कंधार के भ्रमण के दौरान एक दल को 2250 वर्ष पुराने एक अभिलेख मिला, जिससे प्राप्त जानकारी से ज्ञान हुआ कि यह अभिलेख अशोक के आदेश की उत्तीर्ण कराया गया था। इस आदेश की प्रमुख लिपि है, प्रमुख लिपि कैसी है? ब्राह्मी, ठीक है ना। आगे चले, हड़प्पा सभ्यता के नगरों में खुदाई के दौरान पुरातात्विक खूबसूरत बर्तन व गहने मिले, जिनको बालू या स्फीति पत्थरों के चूर्ण गोंद या मिलाकर वस्तुएं बनाई जाती थी। इसके बाद उन पर चिकनी परत चढ़ाई जाती थी। वह पदार्थ किस नाम से जाना जाता है? किस नाम से जाना जाता है? स्फटिक, ठीक है ना। औपनिवेशीकरण भारत के समय सन उन्नीस सौ उनतीस में बाल विवाह निषेध अधिनियम पारित किया गया। पारित किया गया था किस लिए? 18 वर्ष से कम उम्र का लड़का और 16 वर्ष से कम उम्र की लड़की, पहले ये पारित किया गया था, ठीक है ना। फिर इसमें संशोधन किया गया, लड़के की उम्र 21 वर्ष की गई और लड़की की आयु 18 वर्ष की गई। और अभी थोड़ा संशोधन चल रहा है कि लड़की की उम्र भी 21 वर्ष होनी चाहिए, तो ये भी ठीक है, ठीक है ना। तो आपका आंसर कौन सा सही होगा? सी वाला आंसर सही होगा।
तो आपको सभी जानकारी होनी चाहिए। एक वयस्क नागरिक पोलिंग बूथ पर वोट डालने जाता है तो कुछ दबंगों द्वारा उसे वोट डालने से रोक दिया जाता है। वह अपने मताधिकार का उपयोग नहीं कर पाता। उक्त मूल्य वयस्क के किस अधिकार का हनन करता है? किस अधिकार का? राजनीतिक स्वतंत्रता का, ठीक है ना। आगे चले। भारत में पंचायती राज प्रक्रिया ग्रामीण स्थानीय स्वराज व्यवस्था का प्रतीक प्राचीन काल से भारत की न्याय प्रक्रिया पंच परमेश्वर के रूप में प्रचलित है। इस व्यवस्था के सुधार के लिए भारत बनी समिति पंचायत राज व्यवस्था की किस समिति की की गई है? किस समिति की की गई है? बी एक दो तीन, ठीक है ना। अशोक मेहता समिति, जेबी समिति एंड बलवंत राय मेहता समिति। ओके, आगे चले। अगला क्वेश्चन है, लघु उद्योग के एक प्रतिष्ठान में पांच लोग काम कर रहे हैं, उनमें से एक वर्कर की उम्र तेरह वर्ष है। इस स्थिति में उद्योग के मालिक पर किस कानून के कार्रवाई की जा सकती है? किस कानून के तहत करेगा? बाल श्रम निषेध अधिनियम के तहत कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। मायाराम मध्य प्रदेश का निवासी, उसकी उम्र चौंतीस वर्ष है और लोकसभा चुनाव में निर्वाचित हुआ। उसके ऊपर किसी भी प्रकार का आपराधिक मुकदमा दर्ज नहीं है। अचानक वह कनाडा व्यापार करने जाता है। कुछ समय बाद वह नागरिकता ग्रहण कर लेता है और भारत का राष्ट्रपति बनना चाहता है। सही उत्तर का चयन कीजिए। तो क्या अब वह भारत का राष्ट्रपति बन सकता है? मायाराम भारत का राष्ट्रपति नहीं बन सकता, क्योंकि उसने कनाडा की राजनीति मतलब वहाँ की सब नागरिकता पा ली है, इसलिए वह भारत का नागरिक अब नहीं रहा, क्योंकि राष्ट्रपति बनने के लिए भारत का मूल नागरिक होना आवश्यक है। ये भी आपको याद रखना है। हर बच्चा स्कूल जाए और प्राथमिक शिक्षा पूर्ण करे, उसे उसे मध्याह्न भोजन लाभ सुलभ हो, खुशी खुशी स्कूल में उपस्थित हो, छात्रों के विद्यालय में शत प्रतिशत उपस्थिति रहे। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए किस वर्ष सर्वोच्च न्यायालय में सभी राज्यों की सरकारी स्कूलों में मध्याह्न भोजन की योजना आरंभ करने का आदेश दिए? किसके तहत? वर्ष 2002 के तहत, ठीक है ना। आगे चलें, आगे निम्नलिखित चार्ट का अवलोकन करिए। देखिए एक चार्ट दिया गया है अपन को, इसको अवलोकन करना है। जो एक्स और वाई पाथ खाली दिए गए हैं इनको बताना है विकसित देशों और विकासशील देशों में, ठीक है ना। तो आगे चलिए, विकसित देश वाणिज्यिक और विकास देश निर्वाह है। ओके, ये अपन भर देंगे। आगे दीपक बाजार में से एक किताब लेकर अध्ययन किया। उसने पाया कि यह पुस्तक ज्योतिबा फुले द्वारा अठारह सौ इकतीस में लिखी गई किताब भारत की कथित निम्न जातियों अमेरिकी देश के काले गुलाम को समर्पित है। एक किताब है, कौन सी किताब है? गुलामगिरी। पढ़ना चाहिए आपको, बहुत अच्छी किताब है ज्योतिबा फुले द्वारा लिखी हुई, ठीक है ना। तो कभी भी टाइम मिले तो आप उसको खरीद के पढ़ सकते हैं। भारत में पंचायती राज प्रणाली संबंधित उनतीस विषय हैं। स्थानीय स्वदेश की व्यवस्था को पुख्ता करने के लिए भारत में पंचायती राज प्रणाली विकसित की गई, जो संविधान की अनुसूची से संबंधित है। कौन सी सूची से? नौवीं अनुसूची से, ठीक है ना। आगे चलिए, ओके।
अगला क्वेश्चन है अपना, प्रारंभिक शिक्षा के दौरान जो देखा समझा महसूस किया गया घटना का अनुभव का आत्मकथा लिखी गई जो चर्चित रही, इस आत्मकथा के लेखक है महात्मा गांधी। कौन है? महात्मा गांधी, ठीक है ना। आगे, गुजरात में स्थित हड़प्पा सभ्यता का वह स्थल जैसे तीन स्तरों में बांटा कर चारों ओर ऊंची दीवारों से ढका और प्रवेश द्वार पर हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों से खुरदुरा गए। ऐतिहासिक दृश्य से अनोखा अवशेष स्थान है। कौन? लोथल, ठीक है। आगे चल, लोकसभा चुनाव में चार राजनीतिक दलों ने चुनाव अपने प्रत्याशी उतारे। कुल लोकसभा सीटें सौ हैं, जिनमें से आ को की मिली फोर्टी नाइन और बा को पैंतीस मिली, ठीक है ना। और यहाँ पर देखिए सा को दस और दा को छह सीटें मिली। इसके बाद देखिए बताइए कि बहुमत किसे मिला? दाको, आ को, सा व दा को। यदि बा, सा और दा आपस में मिल जाए तो सही उत्तर दा है, ठीक है। देखिए अगर बा, सा और दा तीनों आपस में मिल जाते हैं तो टोटल सीटें कितनी हो जाती हैं? इक्यावन। तो बहुमत किसका होगा? दा का, ठीक है ना। ये तीनों आपस में मिल जाते हैं तो बहुमत दा का हो जाएगा, ठीक है। आया समझ में? क्योंकि इसको तो केवल उनचास ही सीट मिली, ये अपन को ध्यान रखना है। तो जिसके पास ज्यादा सीटें होंगी उसी को बहुमत मिलेगा। दिए हुए चित्र में उत्पादन प्रक्रिया में प्रयुक्त कच्चा माल क्या है? कच्चा माल क्या है? कपास। ओके, कपास से धागा बन रहा है। आगे चले, अमित एक खेतीहारी मजदूर है जिन्हें पंद्रह दिवस में एक मजदूर ही मिलती है। उसे दैनिक उपयोग के लिए राशन सामग्री किस बाजार में पंद्रह दिवस के लिए उधार मिलेगी? शॉपिंग मॉल में नहीं मिल सकती, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में नहीं मिल सकती, केवल और केवल मोहल्ले की किराने दुकान पे मिल सकती है। तो कौन सा आंसर होगा? केवल दो वाला आंसर सही होगा। ओके, आगे चले। आफ्ताब एक व्यापारी है जो सब्जी मंडी नीलामी में भाग लेकर सब्जियां खरीदता है, फिर उन सब्जियों को अन्य स्थानीय व्यापारियों को बेच देते हैं। वे किस प्रकार के व्यापारी हैं? देखिए किस प्रकार के व्यापारी हुए? केवल थोक व्यापारी। देखिए उसने बोली लगाकर सब्जी खरीदी और फिर सब्जी व्यापारियों को बेच दी जो कि फुटकर बेचते हैं, तो वो केवल थोक व्यापारी हुआ। ओके, तो यहाँ पर अपन ने पूरे फोर्टी के फोर्टी क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। अब क्या करना है अपन को, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं ऐसी ही अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।